आप कही अपना यूटुब चैनल में आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज आप मार्ग लटजीरा के बारे में ये अदभुद आउस्धी है इसका उप्योग प्राचिन काल से होताया है या प्राया बरसात के दिनों में खेत खार गली मुहलों में अपने आप ही ओगाता है या अदभुद पौधा प्राकृति का वर्दान है या ज़र से लेकरते ना पत्ते सभी आउस्धी गुनों से भरपूर है इसके पत्ते बिलकुल हरा रहते हैं उसके बाद इसमें एक दाने फल आ जाता है जो दाने के रूप में रहता है ओ दाने कपड़े हाथ पैरो में चिपक जाते इसमें अभी फल नहीं आया है इसको फल आने में अभी एक से ड्र महेने का टाइम है और ये नौवंबर में पुरी तरिका से इसका दाना उभर आता है दाने भी इसका बेज बहुत की आउस्दिग उनों से भरपूर है प्राकृतिक कवरदान है इसका उप्योग आदिकाव से होताया आ रहा है इसके जड़ को अगर घर में मुख्य दर्वाजे पर बान दिया जाए तो नकरात्मक एनर्जी नहीं आ पाता ये जोती सिद्रिष्टि कौन से बहुत ही उप्योगी है इसके साथ ही अगर किसी बांशपन महिला जिसके साथी दो साल, चार साल, साथ साल, आड़ साल हो गई है फिर भी बच्चे नहीं आ रहा है प्रेगनेट नहीं हो पारा किसी कारण से तो इसके जो जड़ दिखाई दे रहा है इस जड़ को आपको अच्छी तरीका से धोकर इसको पीस कर सुखा लेना है फिर इसे 2-2 ग्राम की मातरह में दूस से लेना है इसको कब लेना है? जब महला का प्रेग्रेंसी साफ हो जाए, बंध हो जाए जो रखते स्तरा होता है, वो बंध हो जाए उसके दिन प्राया 5-6 दिनों के बाद उसका रखता इस तरा हो बंध हो जाता है उसके बाद इस सुबा साम 2-2 ग्राम दूद के साथ हो खाने खाने के बाद लेना है या इसको जो फल है, फल होते हैं उसको खीर पका के, दूद मच्छी तरीका से पका के सुबा साम 6 दिन लगता रुप्योप करने से प्रेग्नेंट हो जाती है जबरदस्त आउस्दी आदिकाल से प्रयुक्त होताया है इस जबरदस्त आउस्दी का आपको पत्ते सहेंत आप पहचान लिजे ये बरसात के दिनों में ही मिलेगा इसको अच्छी तरीका से आप देख लिजी क्यूंकि पंसारी के दुकान में आप लेते हों जड़ी बुठी के दुकान में वहाँ पर कोई और अउस्दी रहता है ये तो बहुत पुराना रहता है जो उपयोग में नहीं आता खास लाब नहीं मिल पाता तो आप सोहम ही आप इसको उखाड़कर रख लिजे बरसात के दिनों में ये तो इसके जो खाल आएंगे उसको रख लिजे जो हर एक महना को प्रिग्नेट करने में सक्छम है ये है जवर्दस्त अउस्धी अगर इसके दस पत्ते दातों में लगा दिया जाए तो दातों का दर्द दूर हो जाता है साथ ही अगर किसी भी प्रकार का अगर बुखार से गरसी थे तो इसके पत्ते तना और जड़ को लेकर पूट कर अच्छी तरिका से पका कर आधा गिलास रहे जाए तो इसको खाली पेट लेने से बुखार उतर जाता है जो इसके जड़ है आपको जो दिखाई दे रहा है इसके जड़ को जो प्रेगनेंट महला है उसके कमर में बांध दिया जाए चटों महिना से आपको बांधना है तो ये निक्चित ही नार्मल डिलवरी होता है ये नार्मल डिलवरी कराने में बहुत ही सायक है इसकी जड़ को बांधना है उसके कमर के पास और जैसे डिलवरी हो जाए इसको तुरान उतार कर ठंडा कर देना चाहिए जल में परवाहित कर देना चाहिए यह बहुत ही असरकारत आजधी है दवाई है यह जो आपको बिल्कुल मुक्त में मिल जाएगा आप लाखो हजारों रुपिया खर् आपको सफालता मिलेगा तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करिए सेयर करिए ताकि इसका लाव सभी लोगों को मिल सके